सिक्षार्थियो नमस्कार आज हम लोग प्रारंबिक सिक्षा के सार्वभावमी करण में कौन-कौन से तत्तो बाधक हैं इसके बारे में जानने और समझने की कोशिश करेंगे जिसे की कहा जाता है कि Obstacles in Universalization of Elementary Education कौन-कौन से factors हैं जो की प्राथमिक सिक्षा के सार्वभावमी करण में बाधा उत्पर्न करते हैं और इसका तापर यह क्या है यह जानने और समझने की इस आईकाई में हम लोग कोशिश करेंगे सबसे पहले यह समझने की कोशिश करते हैं कि सिक्षा का सार्व भौमी करण क्या है और इसका क्या अभिब्राय है तो सिक्षा के सार्व भौमी करण अथवा सारवजनी करण का मतलब है जन जन को सिक्षित करना अर्थात ऐसी सिक्षा जो की प्रतीक व्यक्ति को समाज के अंतिम व्यक्ति तक को सिक्षित करती हो उसे ही सिक्षा के सार्व भौमी करण कहा जाता है भारतिय सम्वेधान के भाग चार में वरनित अनुक्षेत 45 में प्रत्यक राजिक को जिम्मेदारी सौपते हुए यहां कामना की गई थी कि वे जन जन को सिक्षित करने के लिए प्रारंबिक सिक्षा की अनिवार्य व्यवस्था करेंगे और इनहीं दिसानिर्देशों की पालना करने के लिए 2 अक्टूबर 1951 से ही सिक्षा के सार्व भौमी करण की दिशा में निरंतर और लगातार प्रयास किये जा रहे हैं हालाक इसमें तमाम तरह की बाधाएं जैसे आर्थिक मोर्चे पर परिशानिया या फिर विद्यालई धाचे की समश्चाएं इत्यादी आती रहती हैं लेकिन फिर भी यह एक अनवरत चलने वाली प्रक्रिया है और इसे हमारा समविधान के दाइरे में रहते हुए हम इसे अनजाम देने की कोशिश कर रहे हैं अब हम लोग यह जानने और समशने की कोशिश करेंगे कि प्रात्मिक सिक्षा के सार्वभौमी करण में आर्थिक पक्ष एवं विद्यालई धाचे को लेकर किस प्रकार की और क्या-क्या बाधाएं आती हैं या क्या-क्या बाधाएं हैं, क्या-क्या हिंड्रेंसेज हैं तो प्रात्मिक सिक्षा के सार्वभौमी करण में आर्थिक पक्ष एवं विद्यालई धाचे को लेकर कई तत्व हैं जो की बाधा उत्पन न करते हैं पहला जो तत्व है वह है आर्थिक विशमताएं भारत में आज सुदूर एउन दुर्गम छेत्रों में रहने वाले परिवारों का मुख्य विवसाय क्रिशी और मजदूरी है उनके जीवन यापन का साधन ही मजदूरी और या तो क्रिशी पे वो निर्भर है ऐसे में इन परिवारों के बालकों का आपचारिक सिक्षा की आशा करना किसी अपराद से कम नहीं है भूली से भी यदि ऐसे परिवार शहरों में आकर रहने भी लगते हैं तो जीवन निर्वाह और भरन पूसर की समश्या इन परिवारों के बालकों को बाल मजदूरी की योड़ धकिल देने के लिए परयाप्त होती है असिक्षा और परिवार नियोजन से वाकिफ ना होने अथवा दूर दृष्ट की कमी की वजह से इनके बढ़ते हुए परिवारों की बालिकाओं को माता, पिता और अन्य पुरुषों के कारे पर जाने के बाद छोटे बच्चों को समहलने के जिम्मेदारी का सामना भी करना पड़ता है ऐसे में सिक्षा इन परिवारों के बच्चों से कोशो दूर होती है जहां तक वो पहुँच नहीं पाते हैं और यही धन की कमी यही आर्थिक डिस्पैरिटी जो है वो बच्चों को सिक्षा से दूर करती है जिससे कि प्रारम्भिक सिक्षा जो हो हर बच्चे तक पहुँच नहीं पाती है दूसरा जो सौर्वभॉमिकरण में बाधा उतपर्न करता है, वह है आवपरियापत सरकारी बजट जो allocation है, education पे budget का, वह कई बार आवपरियापत होता है और अपरियाप्त होने की वज़ा से भी प्रात्मिक शिक्षा के सारो भूमी करण में तरह तरह की समस्याएं आती रहती हैं हमारे देश में जितनी धन रासिष शिक्षा पर व्याय की जाती है उसका चार प्रतिशत से भी कम प्रात्मिक शिक्षा पर खर्च किया जाता है जिसमें से 90% सिक्षकों को वेतन पर खर्च हो जाता है और 6 केवल 10% ही विद्यालेयों और अन्य सामगरी के लिए बचती है तो अब सहाजिता समझ सकते हैं कि इंफ्रेस्ट्रक्शर के लिए कितना कम पैसा बसता है इस तरह 10% को भी हम सामाने तया हमारे यहां जो भवन जो हैं प्रात्मिक सिक्षा के जो प्रात्मिक स्कूलों के जो भवन हैं वह काफी जिनर सिर्ण हो जाते हैं उनकी मरमत में फरनीचर की विवस्था में टाट पटी के विवस्था में शामपट की विवस्था में या फिर स जुशकर कारे हो जाता है तो पहले जो समस्या थी वो थी आर्थिक विशमता और दूसरी जो समस्या थी budget allocation जो है वो का पर्याप्त कम होता है तीसरी जो बादा है वो है सिख्षा के सभी पक्षोपर ध्यान नहीं दिया जाना विभिन सिक्षा नीतियों और आयोगों की अनुशनसाओं में सिक्षा कास पर जोर दिया गया है सभी सिक्षा नीतियां और आयोग इस बात पर तो सहमत हैं कि सिक्षा का विकास किया जायना चाहिए और वो है इस बात पे भी सहमत हैं कि विद्ध्याले संरशनात्मक धाचे में सुधार, सिक्षक शिक्षा में सुधार, बालकों के सरवांगन विकास के लिए उद्यत्धोना, सामाजिक धाचे के अनुरूप सिक्षा, राश्टर के विकास के लिए सिक्षा, स्वयम को जानने अवम समझने के लिए सिक्षा, मानवता के लिए सिक्षा, शांत के लिए सिक्षा, आदी पर अलग अलग समय में प्राथमिक्ता के आधार पर आवश्यक परिवर्तन भी किये गए हैं लेकिन उची-उची डिग्रियां बाटने के चक्कर में प्रात्मिक सिक्षा वैसे की वैसे ही पीछे छोड़ जाती है। असमर्द हो जाते हैं चौथी जो बाधा है वह है विद्यालियों के इस्थिती या अनाकर्शक विद्याले हैं प्राथमिक सिक्षा के सारवजनिक करण को हासिल ना कर पाने में एक बड़ा हाथ विद्यालियों के इस्थिती और उनका अईभावकों को आकर्शित ना कर पाना हाल ही में भारत के सर्विक्षणों से सामने आप आया है कि बालिकाओं के लिए तो सौचाले तक के व्यवस्था विद्यालियों में नहीं है उस पर भी भवन के जरजर हालात, अध्यापकों की कमी, अच्छे अध्यापकों की तो कल्पना करना दुरू है अध्यापकों की कमी से ही हमारे विद्याले जूज रहे हैं ऐसे में इन विद्यालेओं में मजबूरी को छोड़ कर कोई प्रवेश नहीं लेना चाहता कहने का दात परेया है कि यदि विद्यालेओं को आकरशक बनाया जाएगा विद्यालेओं को एक विशेश तरीके के आकरशन का कीन रवनाया जाएगा तो सहजता यहाँ विद्यारतियों को आकरशित करेगा और विद्यारती घर में या इधर उदर घूमने फिरने खेलने के वजाए विद्याले में आकर ही रहना पसंद करेंगे अब प्रशनिहा उड़ता है कि सामाजिक पहलू और स्त्रिश शिक्षा के लिहास से प्रात्मिक सिक्षा के सारवी भौमी करण में क्या-क्या बाधाएं हैं तो इसको यदि हम समझने की कोशिश करते हैं तो यह पाते हैं कि जनसंख्या वृद्धी और आम जन्मिस शिक्षा का आभाव इसका एक प्रमुक कारण और पहला कारण है जनसंख्या में हम सब जानते हैं कि लगातार बढ़ोत्तरी हो रही है और इसके कारण भारतिय समाज का आधिकांश हिस्सा आज भी निरक्षर्ता की स्रेणी में शामिल है जनसंख्या वृद्धी पर अंकुष ना लगपाने के कारण कई बार सरकार के द्वार लगाए गया अनुमान बेबुनियात साबित होते हैं ऐसे में सब के लिए प्रात्मिक शिक्षा प्रदान करने के लिए बनाई गई कोई भी योजना सटीक रूप से कारगर नहीं हो पाती है और जहां से चले थे वहीं अपने आपको हम खड़ा पाते हैं प्रात्मिक शिक्षा के सारो भौमी करण में वृद्धि ना के वराबर हो पाती है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आम जन का अधिकांस भाग असिक्षा के कारण परिवार के वृद्धि पर नियंत्रण नहीं रख पाता है तो यह बात समश्चना अवश्चक है कि जनसंख्या भृद्धि होने के कारण जो रिसोर्सिस हैं वो उस अनुपात में नहीं बढ़ पाते हैं जिस अनुपात में की जनसंख्या भढ़ती है तो यह एक परिशानी का सबब होता है और इस कारण से जो है प्रात्मिक सिक्षा के सारवभौमी करण में हम उतने सफल नहीं हो पाते हैं जितना की हमें होना चाहिए दूसरी जो बादा है वो है महिला सिक्षा का आभाव यूनेस्को के आंकडे बताते हैं कि महिलाओं की विद्यालेगी सिक्षा में प्रती एक अतिरिक्त वर्ष की वृद्ध उच्चकक्षा में जाने से प्रती एक हजार पर छह सिश्यों की मृतिद्वर में कमी लाई जा सकती अर्थात जहां एक हजार में से 900 बच्चे जिवित रह पाते हैं वहां 906 बच्चों को बजाया जा सकता है नावींतम जनगरना वर्ष 2011 के आंकणों को देखें तो बाते हैं कि जहां एक तरफ केरल राज की महिला सक्षर्ता 9-2.07 है जो कि संपुन भारत की सक्षर्ता 6-5.46 से 2-6.61 प्रतिशत अधिक है वहीं दूसरी तरफ बिहार की महिला सक्षर्ता 50.50 है जो कि संपुन भारत की सक्षर्ता 6-5.46 से भी लगभग 13.96 प्रतिशत कम हैं महिला सिक्षा का भाओ भी सारवभोमी कर्ण में एक महत्पुन भाधा के रोप में देखा जा सकता है सामाजी करून हिया आज 21 सदी में भी पुत्र की चाह रखने वालों और पत्नी को परदे के पीछे देखने वालों की कताई कमी नहीं है ऐसे में घरेलू कारियों की अधिक्ता और समाज की रूढ हिवाधिता के कारण बेटी को विद्याले में पढ़ाने भेजने की बजाए माता के साथ कारियों में हाथ बटाने को प्राथमिक्ता के रूप में रखा जाता है समाज में अधिक पढ़ जाने करण विवाहेत उचित वर नाम मिल पाने के भैसे भी बालिकाओं को सिक्षा से वंचित रखा जाता है कई सम्युदायों में तो जन्म लेते ही एत्वा जन्म से पूर्व ही विवाहते कर दिये जाते हैं इसे में पढ़ाई की बजाए ग्रहस्त जीवन जीना बालिकाओं और बालकों को सीखना पड़ता है जिससे आनुबातिक रोप से बालिकाओं की प्रारंबिक सिक्षा तो लगबग ना के बराबर होती है इस प्रकार इन कुरुईतियों और रोड़ी वाधिता के चलते प्राथमिक सिक्षा को सब पर लागू करने में हम असफल रहे हैं अगली जो महतपूर्ण बिंदु है इस डिबेट का इस डिसकोर्स का वहया है कि प्राथमिक सिक्षा के सारव भौमी करने में पाथे चरिया और नियमों को लेकर किस प्रकार की बाधाये सामानितया हमको नजर आती है तो प्रात्यमिक सिक्षा के सारभौमी करण में पाठ्य चर्या नियमों के सारभौमी करण को लेकर कई तत्व हैं जो की बाधा उत्पन करते हैं जिसमें दो तत्व जो है वो प्रमुक हैं और इन्हें हमें कंसिडर करना चाहिए इन पे हमें ध्यान देना चाहिए पहला जो है वह है विश्तृत एवं अनुपयोगी पाठे कर्या और दूसरा जो है वह है शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का कडाई से कठोरता से पालन ना होना पहली जो समस्या है वह है कि विस्तृत एवम अनुपयोगी पाठेचरिया कहने कातात पर है कि प्रात्मिक सिक्षा के वर्तमान पाठेकरम में एक रूपता नहीं होने एवम अलग-अलग राज्यों में स्वयम का पाठेकरम होने के कारण भी प्रात्मिक सिक्षा का स्वारोभोमी करण निश्चिती संभव नहीं है इस पर भी एक ही राज्य में निजी और सरकारे विद्यालेओं में भी प्रात्मिक सिक्षा के पार्थे करणों में अंतर है ऐसे में कैसे ब्रात्मिक सिक्षा का सारो भौमी करण हो जाएगा यहाँ एक यक्षप्रश्ण है कहने का तात परेया है कि जब तक पाथे चरया विद्यारतियों के जीमन से जुड़ी नहीं होगी जीवन उपयोगी नहीं होगी, उसका महत्व सामान्य जन जीवन में नहीं होगा, वह सामान्य जन जीवन से नहीं जुड़ी होगी, तब तक ऐसी पाथचरिया, ऐसे करिक्यूलम को पढ़ने-पढ़ाने का कोई मतलम नहीं है, और कई बार विस्तृत पाथचरिया को देखकर ह घबड़ा जाता है डर जाता है और वह स्कूल आने में आना कानी करने लगता है, तो विस्त्रते होमwe अनुपयोगी पाधियोगी पर्थेजियरिया जो एक महत्मपुर्ण कारण है, जिसके करण प्राथ्मिक सीक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 का साथ वर्षों से अधिक समय बीद जाने के बाद भी कोई जादा लाप प्रात्मिक सिक्षा को नहीं हो पाया है क्योंगे सरकारी विद्यालेओं को छोड़कर निजी विद्याले अभी तक भी 25% अस्थान गरीवी रेखा से नीचे के बालकों को देने के तयार नहीं है वो कुछ न कुछ बहाना बनाते हैं जिससे कि गरीवी रेखा से नीचे बीपील के बच्चे ही नहीं मिलते और यदि भूल से मिल भी जाए तो गणवेस, पाटेपुस तक अन्य सामगरी का खर्चा वहन गरीवी रेखा से नीचे के परिवार नहीं उठा पाते हैं जो कि प्राथमिक सिक्षा के सारवजनी करण में एक महत्तोपूर्ण बादा है यदि BPL के बच्चे कई बार किसी प्राइविट स्कूल में एड्मिशन गले भी लेते हैं तो वहां के खर्चे जो हैं और अन्य खर्चे फीस के अलावा फीस तो माफ हो जाती है लेकिन फीस के अलावा अन्य खर्चे जो हैं महेंगे पाठ पुस्तके उसका ड्रेस उसके मेंटेनेंस का खर्चा इत्यादी जो है वो BPL के परिवार उठा पाने में सक्षम नहीं होते हैं तो यहां भी एक महत्त पूर्ण कारण है जिसके वज़से के प्रात्मिक सिक्षा के सारो भौमी करण में समस्याएं आती हैं धन्यवाद